हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू दा इक्साम हैकर चैनल दोस्तो पिछले वीडियो में हम लोग ने इंडस्ट्रियल रिजनलाजेशन जो टॉपिक थी उसको कवर किया हुआ था दोस्तो यूपीस सी स्लेबस की एकॉर्डिंग जो नेक्स्ट हमारे जो टॉपिक है वो हमारी है न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसीज तो आज कि इस वीडियो लेक्चर में हम लोग यहां पे न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसीज को यहां पे डिसकस करने वाले हैं दोस्तों सिंपली आप यदि न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी की बात करे तो 1991 के बाद की जो policy है industrial को लेकर उसको बोलते हैं new industrial policy तो new industrial policy में देख लेते हम लोग क्या क्या discuss करने वाले हैं सबस्पर यहाँ पे background देखेंगे क्यों हमारी new industrial policy लाने की जेरुरत पड़ी और economic crisis 1991 में आई थी उसके क्या characteristic थी उसको भी हम लोग देखेंगे फिर new industrial policies को हम लोग फिर discuss करेंगे उसमें दो major policies थी stabilization measures लिये गया थे इकनोमिक को फिर इकनोमिक में structural reforms लाए गया थे वो हमारी दूसरी industrial policy थी यह दो दूसरी कटेगरी की industrial policy थी तो structural reforms थे उसमें भी तीन कटेगरी थी liberalization, privatization और globalization इन तीनों को हम लोग detail में study करेंगे फिर हम लोग evaluate भी करेंगे कि जो new industrial policy आई थी उसके क्या implication हुए, क्या effect हुए उसको भी बहुत ही short में हम लोग evaluate करेंगे तो दोस्तों चलो आज का वीडियो हम लोग start करते हैं और new industrial policy को हम लोग आज यहाँ पे complete करेंगे तो सबसे पहले दोस्तों background देख लेते हैं कि new industrial policy लाने की क्या जरूत पड़ी हमारी economic crisis 1991 में क्यों आये और 1991 में new industrial policy लाने की क्या जरूत पड़ी ठीक है तो दोस्तों financial crisis आये थे 1991 में आपको पता होगा क्योंकि 1980 में आप देखोगे तो inefficient management हुए थे Indian economy में यानि Indian economy में हर सेक्टर में चाहे agriculture की, industrial की या हमारी information technology की या government की expenditure की या borrowing की और bank की सब जगे यहाँ पे inefficient management देखने को मिले थे ठीक है जैसे यहाँ पे taxation में भी आपको देखने मिलेंगे की high income tax उस समय थे corporate tax भी बहुत ज़्यादा high था और इसी high income tax या corporate tax को बचाने के लिए tax evasion करते थे ठीक है ते भी हमारी inefficient management में आता है taxation जो system थी 90's, 80's में वो हमारी faulty थी इसकला दोस्तों यहाँ पे public sector बहुत ज़्यादा बनाय जा रहे थे यहाँ पे public enterprises बनाय जा रहे थे और बहुत ज़्यादे जो sectors थे उसको reserve किया रहा था कि public sector ही उस पे काम खरेंगे इसके वज़े से आप देख सकते हो कि government in public sector में पैसे तो बहुत है भी invest की लेकिन return इनको नहीं मिला और यहाँ पे बहुत ज़्यादा inefficient management देखने हो मिले और public sector उतनी अच्छी पावखाम नहीं की जितने investment किये गए थे तो इसके वज़े से भी यहाँ पे आप देख सकते हो government को losses हुए फिर expenditure बहुत ही ज़्यादा हो गया था जितना income नहीं थी उतनी expenditure हो गई थी और government के आकरिती बहुत ज़्यादा borrowing की कहां से एक तो इंडियन जो banks थी वहां से borrow की और इंडियन से यानि public से भी बारो की फिर international borrowing की सब जगह से government ने बहुत ज़्यादा borrow कर लिया और यहाँ पे income उनको मिलने रहे थी क्योंकि government कहां invest की थी social security में invest की थी social scheme में invest की थी और defenses में invest कर रहे थी और public sector में invest कर रहे थी अब देखो Social Security में Investment Government कर रही थी लेकिन Immediate Return तो मिलेंगे नहीं न मानलो आप Education Poverty को हटाने में आप Invest करोगे लेकि Immediate Return नहीं मिल रही थी इसके वैसे आप घाटे चल रहे थे और Defense में ज़्यादा Expenditure करेंगे उसमें ते Return मिलेंगे नहीं अब Public Sector में Government Investment कर रही थी, Public Sector घाटे में या Inefficient बहुत ज़्यादा Profit नहीं कर रही थी तो यहाँ पर Government को Revenue नहीं हो रहे थे, Expenditure बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रहे थी ठीक है और Government ने Export पे भी ज़्यादा ध्याद नहीं दिया, Focus नहीं किया कि हम Export करें और Global Market को Capture करें अब Government Export नहीं करेगी उनके पास जो Forex Reserve थे वो हमारे कम होते गए ठीक है तो यहाँ पर Bank में Deficit देखने हो लिए International Institute से बहुत ज़्यादा Borrowing हुए है और Unemployment बढ़ गए, Poverty बढ़ती गई, Population, Exploration होते गए इस सारी Major Regions Responsible थे 1991 में Economic Crisis आई थी तो सभी जगा सारे सेक्टर में आप देखोगे Inefficient Management देखने हो मिला Economic में तो उसके वाज़ से Economic Crisis आई 1991 में उसके लिए आप देखते हो Government पास इतने पैसे नहीं थी गवर्मेंट इतने ज़्यादा बारो कर ले थी कि उनकी जो EMI चल रही थी ठीक है, Loan जो Repayment चल रही थी EMI चल रही थी EMI देने के लिए भी गवर्मेंट पास पैसे नहीं थे EMI को भी पैसे करने के लिए आधर बारो करने पड़ रहते इतनी ज़्यादा बुरी हालत थी इंडियन गवर्मेंट को 1991 में इंडिया की तो Forex जो Exchange Reserve थे उमारे डिप्रीट हो गए थी, खतम हो गए थी ठीक है, हमारे पास इतने भी पैसे नहीं थे कि कल के लिए भी पेट्रूलियम को हम इंपोर्ट कर सके और जरूरत चीजों हम इंपोर्ट कर सके sufficient reserve नहीं था इंपोर्ट करने के लिए essential goods जो prices थे वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे और international जो funding थी वो कोई भी international यानि कोई भी countries या international जो institution होते हैं वो इंडिया को help करने के लिए आगे नहीं आ रहा था, land नहीं करता तो उधार नहीं दे रहा था क्योंकि हमारे इस्तिती बहुत ही ज़्यादा बत्तर हो गए थे 1991 में इसी को बोलते हैं दोस्तो economic crisis तो government ने क्या किया उस समय IMF और World Bank के पास गई government और government ने IMF में ने क्या किया 7 billion dollar immediate help दिया government को यहाँ पे ज़रुतनी चीज़े इंपोर्ट करने के लिए और यहाँ पे पेट्रोलोगरा और ज़रुतनी चीज़े इंपोर्ट करने के लिए लेकिन साथ-साथ IMF या World Bank ने दोनों ने यहाँ पे बहुत सारे सुधार लाने की प्रपोजल दिये government को कि इंड में competition लाओ ठीक है ट्रेट करो इंपोर्ट करने दो एक्सपोर्ट करो ठीक है इस सब चीज़ों को प्रपोजल दिया तो government ने इसी प्रपोजल को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे new industrial policies या उसको new economic policy भी बहते हैं एक गवर्मेंट ने लाई तो एक जो new industrial policy थी एक single policy नहीं थ थी जो हमारी 15 साल तक चलती रही ठीक है तो 1991 से start हुआ 15 साल तक इसको implement करने में time लगा तो group of policies थी इसको implement करने में तो इस policy को दोस्तों दो केटेगरी में हम divide कर सकते हैं पहली केटेगरी है हमारी stabilization economic measure दूसरी है structural reforms देखो पहली में क्या था stabilization economic measure यानि जो हमारी economic में turbulence थे उसको stabilize करने के लिए जो policy लाएगे तो stabilization जो policy थी हमारी short term measures थी यानि कि बहुत कम समय के लिए इमीडियेट हमको outcome देने वाली policy थी जो हमारी weakness थी economy में उसको दूर करने के लिए अब weakness के बात करते हैं पे जैसे balance payment हमारी गढ़बर थी उसको सुधारने के लिए यहाँ पे measures लिया गये sufficient foreign exchange थी उसको maintain करने के लिए हाँ पे step लिया गये inflation को control करने के लिए RBI को यहन पे instruction दिया गया तिसारी चीज़े जो immediate हमारी help हो सकती थी economic की stabilize करने के लिए उसको लाने के लिए stabilization measures लिए गये अब दूसरी जो यहाँ पे category economic reforms लाए गये उसमें हमारा structural reforms था अब देखो structural reforms को बतलब यहाँ पे long terms measures लिए गये इकनोमिक को यहाँ पे strengthen देने के लिए stabilize करने के लिए efficiency लाने के लिए long term से यहाँ पे measures लिए गये इंडेश्टिस की production बढ़ाने के लिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो long term measures है उसमें हाँ पे competition को बढ़ाने के लिए और यहाँ पे barrier को remove करने के लिए और उसमें भी आप देखोगे तो तीन category है major structural reform में पहला है liberalization दूसरा है privatization तिसरी हमारी globalization ठीक है तो structural reform में तीन major category इसमें है एक ही करके हम लोग यहाँ पे discuss कर लेते हैं तो सबसे पहले चलते हैं liberalization, liberalization में भी बहुत सारे policies लाए गया थे इस category के अंदर पहला आप बोल सकते हैं यहाँ पे deregulation of industrial sector industrial sector में जो regulation किये गये थे उसको deregulate करने के लिए policy लाए गये इसको हमनों detail में study करेंगे फिर financial sector में भी reform लाए गये, bank में reforms लाए गये, tax reform लाए गये, forex exchange reform लाए गये, trade and investment policies में reforms लाए गये तो liberalization की अंदर भी आप देशकते हो बहुत सारे reforms लाए गये हैं इसको एक एक करके हम लोग यहाँ पे discuss कर लेते हैं तो सबसे पहले चलते हैं पे deregulation of industrial sector पहले क्या होता था, 1991 से पहले क्या होता था कि जो industries थी, कोई भी entrepreneur जो थी, वो कोई भी industries को open करना चाती थी तो सबसे पहले government के officer से उसको permission लेना होता था, यानि यहाँ पे licensing वाला system चलता था, license राज चलता था आपको कोई भी छोटी भी industries आपको open करने हो, तो government से आपको permission लेनी पड़ेगे यह थी industries को बांद भी करनी हो, तब भी government के permission लेनी पड़ेगे और industries में मालो output आपको बढ़ा नहीं है या घाटा नहीं है, तब भी government को, government से permission लेनी होती थी तेहाँ पर बहुत ज़्यादा इस्टिक्शन थे यहाँ पर इंडस्टियर लाइसेंसिंग पॉल से चलती थी ठीके और भी इसके लावाँ आप बोड़ सकते हो प्राइबेट सेक्टर थे वो बहुत सारे बिजनेस को स्टार्ट करने की परमिशन नहीं थी उसमें सिफ गौर् प्रोडिस नहीं कर सकती थी और इसके लावा गौर्मेंट यहाँ पर प्राइज को भी फिक्स करती थी अब प्राइबेट कंपरी कोई भी प्रोड़क्ट को बनाए उसके प्राइज क्या होगी गौर्मेंट यहाँ पर फिक्स करती थी तो अब देश्टियर यहाँ पे एबुलिस कर दिया, सभी में एबुलिस कर दिया, यानि कि किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए अब यहाँ पे गौर्मेंट की परमिसन लेने की जरूरत नहीं थी, किसी भी बिजनेस को बंद करने के लिए गौर्मेंट की परमिसन लेने की जरूरत नहीं पड़ी, इंडेस्टी के लिए गौर्मेंट से यहाँ परमिसल लेनी पड़ती थी लेकिन इसके लाँ जो simple जो इंडेस्टी है जनरल उजेस के लिए गौर्मेंट को परमिसल नहीं लेनी होती थी ठीक है तो अब टेहाँ पर de-regulate कर दिया इसके लाँ दोस्तों गौर्मेंट ने पहले बहुत सारे जो सेक्टर थे उस पर सिंव gewrrment ही करती ती यानि कि public wreck and units business करती थी लेकिन यहांपे three सेक्टर एक्टर को छोड कर सबको यहा पर प्राइबेट Divine or private player यहांप पे एंठी कर सकते थे alternate तिन सेक्टर कूलों प्राइबेट प्लेयर यहाद पे इंट्री कर सकती थी इसते क्या हुआ यहाद पर कमपर्टिशन बढ़ गया पहले क्या होती थी सिफ गॉआर्मेंट ही उस सेक्टर में थी तो गॉर्मेंट का मोनोपली था कितनी produce कर रही है कितनी price fix कर रही है और क्या produce करना है सब कुछ government का रोल होता था लेकिन यहाँ पर जब private player आएंगे तो government की जो company है वो यहाँ पर compete करेगी और जो sustain में बेचेगा उसकी यहाँ पर profit होगी या वो sustain करेगा तो यहाँ पर competition आया जब private के लिए open कर दिये इसकला दोस्तों यहाँ पर जो small scale de-reserve कर दिये ठीक है small scale industries जो पहले reserve थी कि वो ही produce करेगी यहाँ पर de-reserve कर दिये यानि कि बड़े scale वाले industries भी जो product है जो पहले small scale industries exclusive उसी produce करती थी अब कि बड़े industries भी उसको produce कर सकती थी तो यहाँ पर price competition हो जाएगा फिर दिखो market को allow किया कि कोई भी आप goods बना रहे हो तो यहाँ पर आप अपने according price को fix करो market पर छोड़ दिया ठीक है पहले क्या होते थी? गवर्मेंट fix करती थी मालनो आप एक biscuit बड़ाए बिस्किट की price क्या होगी? पहले कवर्मेंट fix करती थी लेकिन यहाँ पर क्या है कि 1991 के बाद बिस्किट price क्या होगी? यह market बताएगा, market fix करेगी गवर्मेंट इसको fix नहीं करेगी तो यहाँ पर पहले जो कटेगरी थी liberalization में de-regulation आप industrial sector किया दूसरी यहाँ पर कटेगरी में financial sector reforms पहले RBI क्या करती थी? बहुत ज़्यादा regulate करती थी बैंकों पर ठीके, बैंकों के जो SLR होते थे, CRR होते थे बहुत ज़्यादा high rate होते थे यानि कि CRR आपको रिजब करनी RBI बहुत ज़्यादा regulate करती थी उसको ज़्यादा जो बैंक थे उनके पास पैसे बचते नहीं थे lend करने के लिए और RBI ये भी करती थी किसको आपको lending करना है किसको नहीं करना है तो काभी कोई से regulator था लेकिन 1991 के बाद यहाँ पर RBI के role को regulate करने से छोड़के इसको facilitate करने की role पे regulate नहीं करना है काफी कुछ बैंक अपना own decision ले सकती है 1991 के बाद ऐसा कुछ यहाँ पर provision किये गया इसके लगा दोस्तों यहाँ पर private sector की जो बैंक है उसको भी business करने के लिए allow किया गया इसके विए से आप दे सकते हो Indian के भी private sector यहाँ पर इंटर किये और foreign bank भी इंडिया में 1991 के बाद यहाँ पर आई ठीक है तो government ने यहाँ पर जो पहले approval सब के लिए सब चीज के लिए approval लेना पड़ता था RBI से यहाँ पर क्या हुआ कि बहुत सारे चीजों को Autonomy दे कि bank अपना खुद decision ले सकते हैं इससे यहाँ पर banking sector भी हमारी strengthen हुई और banking sector में private bank भी आया है foreign bank आया है इससे यहाँ पर competition पड़ी यह हमारी financial sector reforms है अब सब्सक्राइब दोस्तों टैक्स डिफॉंस में दोस्तों 1991 से पाहले जो हमारी direct tax थी चाहे हो वो income tax हो या corporate tax हो दोनों tax बहुत ज़्यदा high rate थे उनकी rate high थी इसके वाज़े से individual या corporate क्या करते थे tax evasion करते थे tax को चोरी करते थे लेकिन 1991 में tax reforms लाए गया और धीमे धीमे individual जो income है यानि कि direct tax और corporate tax को धीमे धीमे reduce किया गया और अभी आप देख सकते हो कि हमारी moderate position पर है other country के equivalent है यहां पर हमारी direct tax दोस्तों अभी रिसेंटली जीएस्टी यान इंडिरिक टेक्स में भी रिफॉर्म लाए गया है जीएस्टी गोड्स एंड सर्विस टेक्स यह हमारी इंडेक्स इंडेक्स में रिफॉर्म लाए गया है ति हमारी currency थी इंडियन currency थी उसकी value को government fix करती थी लेकिन 1991 के बाद यहां पर यहां पर devalute किया गया अपने rupees को और यह market पर छोड़ दिया गया कि rupees की values क्या होगे अब इससे क्या हुआ देखो devalute किये तो हमारी जो foreign currency थी वो इंडिया में आने इस्टार्ट हो गई FDI group में FII group में तो हमारी forest reserve भी हमारे बढ़े गया और पहले रूपीज की बहुत ज़्यादा हाई कीमत थी अब यहां पर market इसको determine करेगी तो actual कीमत जो है वो हमारे रहेंगी तो इसके वाज़े से forest reserve हमारे बढ़े अब अगला liberalization में जो reforms लागा है वो मारे trade and economic policy reforms लागा है दिको trade के sector में पहले barrier था कि किसी जो को export करना है किसको नहीं करना है किसको import करना है सब कुछ government यहाँ पर decide करती थी और बहुत ज़्यादा barrier लगे हुए थे यानि कि fornance से आप ज़्यादा इंपोर्ट नहीं कर सकते हो इंडियन company यहाँ पी इंडियन market को पुरा capture करके रखी हुई थी इसी क्या था इंडियन company में inefficiency आ गया था जितनी भी price government fix करती थी यहाँ पर क्या थी पहले है कि मालो cost of production 100 रुपी है तो government क्या करती थी 110 रुपे MRP यहाँ पर रखती थी 10 रुप process की होते थे process public होते थे यहाँ पर क्या क्या है कि open कर दिया trade and economic policy में reforms ला गया है और international competition यहाँ बढ़ गया है यानि कि अब यहाँ पर import भी कर सकते हैं abroad से उससे क्या होगा कि यहाँ पर जो मालों आप बहुत यादा high price रखोगे इंडियन company high price रखेंगी और import से सस्ते मिल रहे हमें तो क्या करेंगे public क्या करेंगे import वाले चीज़ों को खर देगी तो यहाँ पर competition बढ़ गया लेकिन government ने यहाँ पर कुछ local जो industries थी उसको save करने के लिए यहाँ पर कुछ safeguard duty भी लगाया और धीमे धीमे अपनी economy को यहाँ पर open किया अजाना कि यहाँ पर सारे चीज open नह लगाती थी उसको भी remove कर दिया गया इससे क्या होंगे जो इंडियन कंपनी है वो यहाँ पर export करने लगी abroad में और यहां से foreignman जो रिजर्ब थी वो भी यहाँ पर मढ़ने लगे है यहोगे दोस्तों liberalization में जो लाए गए थी हमारी industrial policy या economic policy वो थी आप देखने है प्राइब transition भी करने को यहाँ पर suggest किया हुआ था जो पहले बहुत सारे जो government companies थी पब्लिक enterprises थे वहाँ टैप चल रहे थी इन इफिसिर थी तो यहाँ पर government ने इसको क्या क्या private करने किया ठीक है private करने के लिए दो तरीक अपना है पहला तो share को down करके यानि डिस investment करके अपनी जो share था उसको 50% से कम ले आना तो अब हमारी क्या हुआ जाएगी दूसरा था बहुत सारे company को selling out करना बेज देना तो दो तरीकों से यहाँ पे जो public unit company थी पब्लिक enterprises थी उसको यहाँ पे private किया गया इस तरह क्या हुआँगी जो private companies को जो purchase करेगी वह क्या करेंगी यहाँ पे efficiency आ गय policy में globalization भी यहाँ पे mention है globalization का मतलब यहाँ पे कि Indian economy को world की economy से integrate करना यानि मालो USA या other Europe की जो economy है उससे इंडियन की economy भी integrate रहेगी तो क्या होगा कि यहाँ पे इंडिया से उसको supply किया जा सकता था यहाँ इंडिया मालो agriculture की product नहीं अच्छी नहीं हो रही है तो इसको import भी किया यानि कि यहाँ पे जो flow है यानि goods and service का flow है उसको borderless बनाना ठीक है इंटेग्रेट करना एक दूसर से यहाँ पे क्या है इसमें क्या क्या इस्टेप लिया गया है यहाँ नेटवर्स बनाए गये communication का और ports को integrate किया गया trade barrier को भी यहाँ पे हड़ाए गया और economic, social, geographical boundaries को यहाँ दिमें दिमें इसको हटाया गया ठीक है यानि कि ट्रांसिडेंट किया गया ठीक है globalization का actual मतलब है कि प्रूबल में जो countries है वो borderless एक world बन जाए ठीक है ऐसा globalization का एमित है तो इसी को एम के अधार पे आप देशकते हो कि Indian economic को other जो economies थी उसके जोड़ा गया आज आप देशकते ह है तो आपको इंडिया की इकनोमे में भी effect देखने को मिलते हैं मानलो USA का जो federal bank है यदि वहाँ पे rate में change करती है तो इंडियन के share market में आप देशकते हो उत्राद चड़ाव होता है वैसे ही मानलो West Asia में कहीं भी crisis आती है तो इंडिया में की इकनोमे में effect देखने को मिलते है चाइना में दी crisis आती है तब पर भी इंडियन इकनोमे में effect देखने को मिलते हैं तो आप बोड़ सकते हो गलोबलाइस आज हो गया है इंडियन इकनोमिक बहुत सारे जो countries है गलोबल इकनोमिक से उससे connected हो गया है जोस्तों globalization में और आप बोड़ सकते हो outsourcing का एक प्रचलन च चल गया था ट्रेंडिंग चल गया था और बहुत सारे USA जो companies थी इंडिया में आउट्सोर्स करने लेगी legal advice के लिए computer service के लिए advertisement के लिए security के लिए इस सारे चीजा आउट्सोर्सिंग होने लेगी उससे भी हमारा इंडिया को यहां पर फाइदा हुआ इंडिया को यहां पर यहां पर liberalize किया गया, privatize किया गया, globalize किया गया, LPG reforms लाए गया, उसी कोते है निव इंडिया कर लिया है लेकिन इसको evaluate करते हैं कि हमारे Indian economy या Indian industry में क्या है इसका कुछ फाइदा हुआ कि नहीं हुआ तो आप देशने दोस्तों पहले हमारी 1991 से पहले agriculture की जो share थी GDP में बहुत ही ज़्यादा थी लेकिन 1991 के बाद agriculture की growth भी decline हुई और share भी decline हुई यहां पर तो यहां पर आप बोल सकते हो कि LPG तो आया लेकिन agriculture sector में कोई ज़्यादा major यहां पर technology नहीं आये नहीं कुछ major यहां प growth में और उसके share में वह हमारी decline हुई ठीक है फॉस्ट यहां पर एक हमारे drawback आप बोल सकते हो कि manufacturing sector की बात करें यहां इंडिस्ट्री की बात करें तो यहां पर fluctuation देखने को मिला यहां कभी growth अच्छी थी कभी उतनी अच्छी नहीं थी यहां कि major changes आपको देखने को नहीं मि लिए service sector में ठीक है तो service sector हमारी अच्छी perform की LPG reform के बाद लेकिं manufacturing थोड़ा medium perform की agriculture यहां पर decline देखने मिला तो तीनों सेक्टर हमारे पास बहुत ही ज़्यादा यानि अच्छे मात्रा में 1991 के बात हमारे रिजर्व थी और अभी आप देख सकते हो कि हमारे पास major जो इंडिया है major reservoir है फोरेक्स रिजर्व का हमेरे अभी 400 billion dollar से ज्यादा फोरेक्स की रिजर्व है ठीक सफिसेंट रिजर्व आपको 1991 के बाद देखा गया और यहां बाइलेंस आप्यमेंट की कभी ऐसा कुछ crisis देखने को नहीं मिले 1991 के बाद थी हमारी positive changes थी और इसके लाँ आप देखोगे तो इंडिया FDI के चेतर में बहुत ज़्यादा attractive destination देखने मिला बहुत सारी companies इंडिया में आके यहां पे काम कर रही है और यहां पे technology बिला रही है पैसी बिला रही है इससे यहां पे जो पर सब्सक्राइब हम लोग evaluate भी किया कि क्या हमारी positive negative changes आए इंडिया में तो आज किस वीडियो में बचितना ही दोस्तों आज हम लोग क्या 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 new industrial policy या 1991 के पाद जो एकनोमिक रिफॉर्म हाय थे इंडिश्य पॉल्सी लाय थे उसक उसका भी region हम लोग यहां पर distance किये तो आज के लिए बसे नहीं दोस्तों thank you for watching I hope आपको वीडियो पसना आया होगा और कुछ यहां पर नया सीखने को मिला होगा तो thank you for watching मिलते हैं अगले वीडियो में नए टोपिक सार thank you